नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर सिक्स को पढ़ने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम होगा समाजवादी विश्व द्वितीय। सब्जेक्ट कोड जो चल रहा है वो चल रहा है B H I C one one four. इससे पहले इस चैप्टर की पांच वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है। अगर आपने उन लेक्चरों को नहीं सुना है तो सबसे पहले उन लेक्चरों को जरूर सुन लो ताकि चीज़ें समझने में आपके लिए आसानी हो। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल से जरूर जुड़ना। आज की क्लास में जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो यह पढ़ने जा रहे हैं कि रूसी क्रांति के बाद किस प्रकार से सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था विश्व में एक बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। अब अगर कोई अर्थव्यवस्था विश्व में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक है तो पक्का उसकी कुछ विशेषताएं होंगी। तो इस चैप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं कि किन रास्तों से होकर सोवियत संघ ने अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाया। तो चलो शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले एक चैप्टर में प्रस्तावना दी गई है जो कि हमें यही बता रही है आगे चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे। चैप्टर की जो शुरुआत है वो यहाँ से होती है जिसमें पृष्ठभूमि के बारे में बताया जा रहा है। इसमें भी वैसे यही बताया जाएगा कि चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी पृष्ठभूमि पढ़कर हमें यह पता चल जाएगा कि चीज़ें कैसे कैसे सोवियत संघ में सेटअप हुई। तो देखो 1926 से लेकर 1941 तक, यानी कि 1926 से लेकर 1941 तक सोवियत संघ में औद्योगिकरण का विस्तार बहुत तेजी से हुआ। हालांकि ये औद्योगिकरण का जो विस्तार था ये आधुनिक शुरुआत इसकी 1926 से नहीं थी। अगर आप हिस्ट्री के पन्नों में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि रूस में सुधारों की जो शुरुआत है वो 1890 से ही शुरू हो गई थी, जब जार निकोलस का शासन था। तो जार निकोलस के शासन में एक मंत्री था जिसका नाम था एस I विट। तो एस I विट ने औद्योगिकरण की शुरुआत तो कर दी थी, लेकिन ना रूस की जो अर्थव्यवस्था दबी हुई थी उसकी वजह से इसे उतना सुधार तो नहीं मिल पाया जितना सुधार मिलना चाहिए था। लेकिन फिर भी अगर आप फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले देखोगे, यानी कि 1913 तक देखोगे, तो रूस की अर्थव्यवस्था में बहुत तेजी से उछाल आएगा। उसका रीज़न ये होगा कि युद्ध जो चल रहे होंगे उस युद्ध के लिए शस्त्र निर्माण जो उद्योग है और जो टेक्नोलॉजी वाले उद्योग हैं ये बहुत तेज गति से रूस में विकास करेंगे। यानी कहानी इतनी सी है कि वैसे तो आप देखोगे सोवियत संघ में औद्योगिकरण कब शुरू हुआ, तो सोवियत संघ में जो औद्योगिकरण शुरू हुआ है वो 1926 से इकतालीस के बीच में हुआ है। लेकिन जब आप इतिहास में और पीछे जाते हो तो आपको पता चलता है कि 1890 में ही सोवियत संघ में सुधारों की श्रृंखला शुरू हो चुकी थी। बड़े पैमाने पर औद्योगिकरण में उछाल आ चुका था। और इसका सबका फायदा ये हुआ कि शस्त्र निर्माण जो तकनीक थी, इसके अलावा जो टेक्नोलॉजी आधारित उद्योग थे, इन सबका तेजी से विकास हुआ। 1930 तक रूस ना, सोवियत जो रूस था वो एक बहुत बड़ी औद्योगिक शक्ति बन चुका था। इवन सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद तो विश्व में एक बड़ी महाशक्ति बनकर उभरा जिसने अमेरिका को चुनौती दी। अगर आप देखोगे तो उससे आगे सिर्फ और सिर्फ अमेरिका ही होगा। तो सोवियत सरकार की बात करेंगे तो सोवियत सरकार में कुछ चीज़ें होंगी जिस पर सभी लोगों की सहमति होगी, जैसे कि एक समाजवादी अर्थव्यवस्था होगी, एक ऐसे औद्योगिकरण का विकास किया जाएगा जो समाजवादी देश होगा। और देखो रूस की कुछ समस्या भी रहेंगी, यानी कि सोवियत संघ की कुछ समस्याएं भी रहेंगी। वो समस्या ये रहेगी कि सोवियत संघ तो एक साम्यवादी देश है और उसके आसपास के जितने भी देश हैं वो सारे पूंजीवादी देश हैं। पूंजीवादी देश ये चाहते हैं कि सोवियत संघ में साम्यवाद उत्पन्न हो जाए और साम्यवादी देश यानी कि सोवियत संघ ये चाहता है कि पूरी दुनिया में साम्यवाद की स्थापना हो जाए। तो ऐसे में कहीं ना कहीं सोवियत संघ अपने आसपास के देशों से देखा जाए तो एक शत्रु रूप में घिरा हुआ है। तो देखो जब किसी देश के आसपास के सारे देश शत्रु हो जाते हैं तो उसको पता है क्या करना पड़ता है, उसको आत्मनिर्भर होना पड़ता है, क्योंकि शत्रु देश उसके यहाँ संसाधनों की पूर्ति तो करने वाला है नहीं। तो ऐसे में हर एक बंदे को आत्मनिर्भर होना पड़ेगा जिसके शत्रु ज़्यादा हों। और सोवियत संघ को ये बात उस समय समझ में थी।
कि देखो भाई, हमें ना सबसे पहले क्या होना होगा, अपनी उत्पादकता को बढ़ाना होगा। जो चीज़ें हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं वो चीज़ें हमें अपने घर में बनानी सीखनी होगी। उसका रीज़न ये है क्योंकि आसपास के देश हमारी मदद करने वाले हैं नहीं। तो इसी वजह से ना ये बात तो पक्का थी सोवियत संघ में इस बात पर सबकी सहमति थी कि हमें औद्योगिकरण को आगे बढ़ाना है और औद्योगिकरण को आगे बढ़ाने के लिए कृषि को भी आगे बढ़ाना होगा। तकनीक और मशीन का अगर हमें आयात करना है तो उसके लिए अनाज का निर्यात करना जरूरी होगा। यानी कि अगर हम किसी देश से टेक्नोलॉजी खरीदते हैं, अगर किसी देश से मशीनों को खरीदते हैं तो बदले में हम उसको क्या देंगे, हमारे पास भी तो कुछ होना चाहिए। इसलिए नहीं, ये बात तो पक्का हो गई थी कि बिना कृषि का विकास किए हम उद्योगों का विकास नहीं कर सकते। तो चैप्टर की पृष्ठभूमि कुल मिलाकर हमें यह बताती है कि 1926 से लेकर इकतालीस तक सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था बहुत तेज गति से आगे बढ़ेगी, लेकिन अगर इसकी शुरुआत देखोगे तो 1890 से शुरू हो जाएगी। इसके अलावा सोवियत संघ की अगर बात करें तो उसकी सबसे बड़ी समस्या ये थी कि उसके आसपास के देश जो थे वो कैसे थे, पूंजीवादी देश थे और ऐसे वो साम्यवाद को रोकना चाहते थे। तो सोवियत संघ ये चाहता था कि वो अपने आसपास के देशों पर निर्भर ना हो, बल्कि अपने आप को सेल्फ डिपेंडेंट कंट्री बनाए, हर चीज़ों का अपने यहाँ निर्माण करें। और इसी के लिए उसने मशीनों का आयात करना शुरू करा, तकनीक का आयात करना शुरू करा। और उसे ये बात भी पक्का बताती, देखो किसी भी देश का विकास जब तक नहीं हो सकता जब तक वो देश खाद्यान्न में आत्मनिर्भर ना हो, क्योंकि हर देश की जो बेसिक नीड होती है वो ये होती है कि वो अपने जनता को खाद्यान्न की पूर्ति करे। और ये बात उस समय के जो सोवियत शासक थे उन्हें ये बात पता थी। तो चलो अब शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से सोवियत संघ ने प्लानिंग करी और किस प्लानिंग के तहत वो अपने देश को आगे ले गया। तो देखो उस समय की अगर आप बात करोगे तो देश में दो प्रकार की अर्थव्यवस्थाएं होती हैं। एक अर्थव्यवस्था होती है कृषि आधारित और एक अर्थव्यवस्था होती है उद्योग आधारित। तो पहले हम उद्योगों पर चर्चा करेंगे और फिर कृषि पर चर्चा करेंगे। तो चलो उद्योगों पर करते हैं। तो 1920 से ही सोवियत संघ के नेता ये सोच रहे थे कि 10 से 15 साल की कोई बड़ी योजना बनाते हैं। 1925 में अगर बात करें तो आंकड़े इकट्ठे किए गए बड़े पैमाने पर, क्योंकि अगर आपको कोई प्लानिंग करनी है तो सबसे पहले आपके पास डाटा होने चाहिए, अपनी जनसंख्या का अनुमान होना चाहिए कि मेरी जनसंख्या के पास क्या-क्या चीज़ें और क्या-क्या चीज़ें नहीं हैं। तो 1925 में जब आंकड़े आए तो ये हुआ कि हम ना ईयरली प्लानिंग करेंगे, यानी कि हर साल की योजना बनाएंगे। खैर कुछ भी हो, 1926 में आगे चलकर योजना बनाने के लिए एक योजना आयोग बनाया गया। जैसे हमारे देश में आज नीति आयोग है, वैसे सोवियत संघ में 1926 में एक योजना आयोग बनाया गया जिसे हम गॉस प्लान कहते हैं, यानी कि सोवियत संघ में इसे क्या कहते हैं, गॉस प्लान। इसके अलावा एक राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था परिषद भी बनाई गई जिसे वी एस एन के एच कहते हैं। तो यानी कि 1926 में दो संस्थाएं बनाई गई, एक गॉस प्लान बनाई गई और एक राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था परिषद बनाई गई। और इन संस्थाओं को ये कहा कि आप फाइव ईयर प्लानिंग कीजिए, यानी कि पाँच पाँच साल की योजनाएं बनाओगे और इस योजना के हिसाब से देश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाओगे। तो सोवियत संघ में जब पहली पंचवर्षीय योजना चली वो 1928 में चली, हालांकि चली तो उन्नीस सौ उनतीस में थी लेकिन माना गया 1928 में। सोवियत संघ इस योजना के माध्यम से औद्योगिकरण को बढ़ावा देना चाहता था। इसके लिए उसने एक विस्तृत योजना बनाई। योजना में इन्होंने ये कहा कि हम ना किसी भी तरीके से पहले की तरह उत्पादन को आगे बढ़ावा देंगे, समाजवादी ढर्रे को बढ़ावा देंगे, राज्य को कंट्रोल करेंगे, बड़े-बड़े उद्योगों की स्थापना करेंगे। तो सोवियत रूस एक ऐसे समाज का निर्माण करना चाहता था जो पूंजीवादी दुनिया से आगे निकले, और इवन वो खुद ही पूंजीवादी शत्रुओं से क्या हुआ था, घिरा हुआ था, जिसकी बात हमने पहले से ही कर ली थी। तो ऐसे में उसके सामने सबसे बड़ी जो टारगेट थी सोवियत संघ के सामने, वो सबसे बड़ी टारगेट ये थी कि उसे पूंजीवादी देशों से आगे बढ़ना है। अब देखो, अगर आपको पूंजीवादी देशों से आगे बढ़ना है तो आपको क्या-क्या होना चाहिए? तो आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा भी होना चाहिए, यानी कि पूंजी होनी चाहिए, बहुत सारे टूल्स भी होने चाहिए, बहुत सारे केमिकल्स भी होने चाहिए, बहुत सारे प्रोडक्ट भी होने चाहिए, उत्पादन की क्षमता भी आपकी अच्छी होनी चाहिए। और जार निकोलस द्वितीय जब राजा था तो उस समय इन सभी चीज़ों की कमी थी। तो ऐसे में सोवियत संघ की जो पिछड़ी हुई अर्थव्यवस्था थी, उसे ऐसी तकनीक चाहिए थी, ऐसी टेक्नोलॉजी चाहिए थी जिससे वो सभी क्षेत्रों को विकसित कर सके। तो ऐसे में रूस ने यह निर्णय लिया कि हाँ भाई, हम तेज गति से विकास करेंगे, चाहे कैसे भी करें। अब सोवियत संघ को यह भी पता था कि उसके जो आसपास के क्षेत्र हैं वो उसके शत्रु हैं, ऐसे में कभी भी युद्ध हो सकता है। तो ऐसे में सोवियत संघ पता है उन क्षेत्रों में कारखाने लगाएगा जो क्षेत्र पिछड़े हुए थे, जबकि देश उन क्षेत्रों में कारखाने लगाते हैं जो क्षेत्र विकसित हों। तो रूस ने क्या करा, उसने पता क्या करा, उसने रूस, यूक्रेन जैसे जो आधुनिक क्षेत्र थे उन पर कारखाने नहीं लगाए, बल्कि उसने उराल और साइबेरिया के मैदानों में जो पिछड़े मध्य एशिया के देश हैं वहां पर कारखाने लगाने की प्लानिंग करी। इसके अलावा उसे पता था कि हमें अपनी रक्षा भी करनी पड़ेगी अगर इन देशों ने कभी आक्रमण किया। तो इसके लिए उसने किसी भी देश की जो रक्षा मशीनरी होती है ना, वो लोह उद्योग पर आधारित होती है, टेक्नोलॉजी आधारित उद्योगों पर आधारित होती है, अस्त्र बनाने वाले उद्योगों पर आधारित होती है। तो सोवियत संघ ने ऐसे सारे उद्योगों को पता क्या करा, उन क्षेत्रों में लगाया जिन क्षेत्रों पर आसानी से पहुंचा नहीं जा सकता। तो देखो, अगर आप रूस का नक्शा देखोगे तो रूस विश्व में सबसे बड़ा देश है और ऐसे में इसकी आबादी तो बहुत कम है, लेकिन जगह बहुत ज़्यादा है इसके पास। तो उसमें भी बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ पर ना वर्ष भर इंसान रह नहीं सकता। तो सोवियत संघ ने ऐसे चुनिंदा क्षेत्रों की पहचान करी जहाँ पर विदेशी सेना पहुंच ही नहीं सकती। तो उन क्षेत्रों को टारगेट किया और उन क्षेत्रों में ही बड़ी बड़ी मशीनरी उद्योग लगाए, ताकि अगर किसी देश से युद्ध भी हो रहा है तो उसके जो औद्योगिक व्यवस्था है वो छिन्न भिन्न ना हो, उस तक शत्रु ना पहुंच पाए। तो ये ये सारी इनकी प्लानिंग थी कि हमें औद्योगिक व्यवस्था ऐसी जगह पर लगानी है जो पिछड़े हुए इलाके हों, और इसके अलावा ऐसी जगह पर बड़े बड़े कारखाने लगाने हैं जहां पर शत्रु देशों की सेना भी पहुंच ना सके अगर युद्ध भी हो जाए तो। तो ये तो प्लानिंग समझ में आ गई आपको। अब देखो फाइव ईयर प्लानिंग पहली वाली। तो पहली फाइव ईयर जो प्लानिंग थी वैसे तो ये उन्नीस सौ उनतीस में शुरू हुई है। कब से शुरू हुई है? उन्नीस सौ उनतीस में, लेकिन किताबों में से उन्नीस सौ अट्ठाईस भी लिखा होता है। तो कह रहा औद्योगिक क्रांति के लिए उन्नीस सौ अट्ठाईस एक सफल वर्ष था और जो पुरानी योजना के लक्ष्य थे उन्हें आगे बढ़ाया गया। संपूर्ण अर्थव्यवस्था को एक चली चलाई प्लानिंग के तहत आगे बढ़ाना इनका प्रमुख काम था। पहली पंचवर्षीय योजना में लोह और इस्पात उद्योगों पर बहुत ध्यान दिया गया। बड़ी बड़ी ट्रैक्टर्स मशीनरी निर्माण के लिए भी इन्होंने कारखाने लगाए।
विदेशों से भी मशीनों को आयात किया गया, लेकिन इस निर्भरता को खत्म करना चाहते थे और अपने देश में ही सारी मशीनों का निर्माण करना चाहते थे। तो इसलिए इन्होंने अपने देश में बड़ी बड़ी मशीन उद्योग लगाए बड़े बड़े औज़ार उद्योग लगाए। तो यानी कि पहली पंचवर्षीय योजना में आयरन एंड स्टील प्लांट पर ध्यान दिया गया, ट्रैक्टर उद्योगों पर ध्यान दिया गया, विदेशों से जो मशीनें खरीदनी पड़ती थी उन मशीनों को अपने घर में ही बनाने की शुरुआत हुई। उस समय सोवियत संघ का नेता था स्टालिन। स्टालिन ये चाहता था कि बहुत तेज गति से उद्योगीकरण हो बड़े बड़े उद्योगों की स्थापना की जाए और इन बड़े बड़े उद्योगों को जो नाम दिया गया वो नाम दिया गया गिंगतोमेनिया। गिंगतोमेनिया की बात की जाए तो इन्हें बड़े बड़े उद्योग जैसे हमारे देश में बड़े बड़े जो महारत्न उद्योग हैं वैसे वहाँ पर सोवियत संघ की भाषा में इन्हें गिंगतोमेनिया कहा जाता है। अब ऐसे में क्या हुआ, देखो बहुत बड़ी अगर आपको मशीनरी लगानी है तो बहुत ज़्यादा पैसा भी चाहिए होगा, बहुत बड़े पैमाने पर कर्मचारी की जरूरत भी होगी, बहुत सारी मशीनरी की जरूरत होगी, बहुत सारी टेक्नोलॉजी की जरूरत होगी, और ये सब चीज़ें रूस के पास थी नहीं, सोवियत संघ के पास थी नहीं। तो सोवियत संघ ने इस ये चीज़ें कई बार काम शुरू होता था, कई बार बंद होता था, काम शुरू होता था, कई बार बंद होता था। इससे क्या हुआ, बार बार काम रुका और कुछ काम अधूरे छूट गए। लेकिन फिर भी स्टालिन ने एक नारा दिया कि जिसकी रफ्तार तेज होती है ना वो बंदा आगे बढ़ता है, क्योंकि विश्व की इकोनॉमी में रफ्तार सबका निर्णय करती है, कौन कितनी स्पीड से भगेगा। तो ऐसे में इन लोगों ने क्या हुआ, अपनी जनता को मोटिवेशन दी और उन्नीस सौ उनतीस के मध्य में पहली पंचवर्षीय योजना अपनाई गई, लेकिन इसकी शुरुआत 1928 से मानी जाती है। तो देखा जाए तो वैसे पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ उनतीस में शुरू हुई, लेकिन मानी कब से जाती है, 1928 में। तो इसी वजह से पहली पंचवर्षीय योजना पाँच साल पूरा नहीं कर पाई, बल्कि वो चार साल तीन महीने में ही खत्म हो गई। खैर कुछ भी हो, पहली पंचवर्षीय योजना की बात करोगे तो इस योजना में बड़े बड़े उद्योग की स्थापना की गई, बड़े पैमाने पर संसाधनों का बंटवारा किया गया, जनता की जो डिमांड थी उसको पूरा करने के लिए कार्य किया गया और हड़बड़ी के तरीके से आगे बढ़ना हुआ। तो देखो जब आप हड़बड़ी में आगे बढ़ोगे, बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन करोगे, बहुत सारे सामान का निर्माण करोगे, तो आपके ऊपर ना एक जिम्मेदारी आती है कि क्वालिटी भी बनी रहे, क्योंकि जो भी उद्योग अपनी क्वालिटी से समझौता करेगा तो उस उद्योग का पतन होना पक्का है। तो सोवियत संघ में क्या हुआ, बड़े बड़ी मशीनरी तो आई, बड़े बड़े उद्योगों की स्थापना तो हुई, लेकिन उनकी जो क्वालिटी थी, उनकी जो गुणवत्ता थी, उसमें क्या ही कमी आई। नई मशीनें जो बनी ये महँगी थी और किस्म इनकी खराब थी। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो देखो पहली पंचवर्षीय योजना के मिले जुले परिणाम थे। धातु उत्पादन को बढ़ावा दिया गया, लेकिन और चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया गया। कोयला उद्योग, तेल उद्योग, कच्चा लोहा उद्योग, इनका उत्पादन कम हुआ, यानी कि सारा ध्यान तो धातु बनाने पर लगा दिया गया और बाकी उद्योगों पर ध्यान नहीं दिया गया। मशीनरी का ज़्यादा से ज़्यादा लक्ष्य किया गया। इवन किताबों में जो आंकड़े हैं वो हेर फेर करके लिखे गए ताकि ये दिखाया जाए पश्चिमी देशों को कि हम बहुत तेज गति से आगे बढ़ रहे हैं। 1940 में स्टील एंड आयरन कंपनीज लगी, उन्नीस सौ इक्यावन में बिजली उत्पादन हुआ, 1955 में तेल उत्पादन हुआ। भारी उद्योग में तेजी से विकास के लिए उपभोक्ता वस्तुएँ बनी। हालाँकि कृषि वगैरह को थोड़ी सी क्या किया गया, ध्यान नहीं दिया गया, सेना वगैरह पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया, क्योंकि एक समय देश की अर्थव्यवस्था में आप एक ही चीज़ पर ध्यान दे सकते हो। खैर कुछ भी हो, पहली पंचवर्षीय योजना में बड़े पैमाने पर सप्लाई चेन जो थी वो शुरू हुई। गृह युद्ध के बाद ये पहली बार ऐसा था जो चीज़ें ऐसी चल रही हो, हालाँकि शहरी अर्थव्यवस्था को पूरी तरीके से सरकार ने अपने हाथ में ले लिया था। 1920 के बाद जो निजी उत्पादन था और जो निजी व्यापार था, सरकार उसकी कमी कर रही थी, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग सरकार ये चाहती थी वो अपने कंट्रोल में हो।
जो लोग सट्टेबाजी करते थे उन लोगों को बड़े पैमाने पर गिरफ्तार भी कर लिया गया। 1930 में जो छोटे छोटे दुकानदार थे छोटे छोटे कारीगर थे, उनसे ही व्यापार छीन लिया गया और ये सारा व्यापार बड़ी बड़ी जो सहकारी कमेटियां थी, जो सरकारी संस्थाएं थी, वो चला रही थी। क्योंकि समाजवाद का मतलब ही है कि सारे औद्योगिक जो व्यवस्था है वो किसके हाथ में होगी, सरकार के हाथ में होगी। ये बात आप पिछले चैप्टर में सीख चुके हो। तो I hope so lecture आपको समझ में आ रहा होगा। कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर करते रहिए। आगे देखो, आगे दूसरी पंचवर्षीय योजना के बारे में बताया गया है। तो सोवियत संघ में जो दूसरी पंचवर्षीय योजना लागू होगी, इसके तीन उद्देश्य होंगे। पहला उद्देश्य होगा कि सुदृढ़ीकरण, यानी कि अपने देश को बहुत तेज गति से विकसित करना है, मजबूत बनाना है। तकनीक की विशेषज्ञता होनी चाहिए और जीवन स्तर को लोगों के सुधारना है। इस योजना में तर्कसंगत सिद्धांत प्राप्त करने की बात की गई और संतुलित लक्ष्य रखे गए। इसमें इन्होंने कहा कि हम उद्योगों के प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे और जो क्वालिटी जो हमारी कम है हम उसको भी बढ़ावा देंगे। बड़े पैमाने पर उपभोक्ता वस्तुओं में निवेश किया गया, जिसकी वजह से उत्पादन भी बहुत तेज गति से बढ़ा। लोगों को मजदूरी भी मिली, मजदूरी में वृद्धि भी की गई, वेतन पहले के मुकाबले दुगना कर दिया गया ताकि लोगों को ज़्यादा ज़्यादा रोजगार मिले। 80 परसेंट से ज़्यादा जो औद्योगिक उत्पादन था वो पूरी तरीके से दोबारा से शुरू किया गया। हालांकि उपभोक्ता वस्तुओं का उत्पादन उम्मीद से कम हुआ, लेकिन फिर भी बड़े पैमाने पर चीज़ें आगे बढ़ी। इस नियोजित औद्योगिकरण का परिणाम क्या रहा, इसका परिणाम यहाँ पर कुछ डाटा दिए हैं, तो ये दे, देखो ये डाटा आपको याद करने पड़ेंगे। तो अगर 1928 की बात करोगे आप, तो 1928 से लेकर 1937 तक औद्योगिक उत्पादन लगभग 446 परसेंट बढ़ा। सोवियत आंकड़ों के अनुसार वृद्धि दर 18 परसेंट रही। सोवियत सरकारी आंकड़ों में विश्व उत्पादन में सोवियत रूस का हिस्सा 1913 में 2 से 6 परसेंट था, लेकिन उन्नीस सौ उनतीस में 3 से 7 परसेंट हो गया बढ़कर। और इवन 1937 में तो 13 से लेकर लगभग 7 परसेंट पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था में अकेली रूस की अर्थव्यवस्था थी। सोवियत रूस बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों को छू रहा था, लेकिन उसी समय अगर आप विश्व की अर्थव्यवस्था देखोगे तो वहाँ पर मंदी छाई हुई थी। बड़े पैमाने पर लोग बेरोजगारी से जूझ रहे थे, लेकिन सोवियत अर्थव्यवस्था बहुत तेज गति से आगे बढ़ रही थी। ये बात आपने पहले चैप्टर में पढ़ी थी उन्नीस सौ उनतीस की मंदी में। तो उन्नीस सौ सैंतीस तक आते आते सोवियत संघ बड़ी मात्रा में लोहा और इस्पात का उत्पादन करने लगा, बिजली को उपकरण बनाने लगा, ट्रैक्टर बनाने लगा, फसल कटाई के उपकरण बनाने लगा, टैंक और हवाई जहाज का निर्माण करने लगा। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी के मामले में सोवियत संघ अपने समकालीन सभी देशों में बहुत तेज गति से आगे बढ़ा। तीसरी पंचवर्षीय योजना के टाइम पे युद्ध शुरू हो जाएगा, तो इसलिए तीसरी पंचवर्षीय योजना में वो चीज़ें नहीं हो पाएंगी जो चीज़ें होनी चाहिए। तो अगर यहाँ से क्वेश्चन ये आया कि योजनाबद्ध औद्योगिकरण से आप क्या समझते हो, तो आप बताओगे कि योजनाबद्ध औद्योगिकरण का मतलब यह है कि उद्योगों के लिए प्री प्लानिंग की जाए और उसके तहत उसके उद्देश्यों को पूरा किया जाए, और फिर पहली पंचवर्षीय योजना और दूसरी पंचवर्षीय योजना के आप बारे में बताओगे। तो औद्योगिक विकास के बाद किसी भी देश का जो ध्यान जाता है वो जाता है कृषि की तरफ। तो आगे चैप्टर में कृषि की बात की जाएगी। तो देखो औद्योगिकरण पढ़ने के बाद आपको ये तो पता चल गया कि उद्योग का विकास बहुत तेज गति से हुआ, लेकिन कृषि में ना ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी।
तो देखो, किसी भी देश की कृषि को पहले आप समझो। कृषि में क्या होता है कि सारी चीज़ें डिपेंड होती है किस पर? किसान पर। किसान ये चाहता है सारी ज़मीन मेरी हो, ज़मीन पर मैं अपनी मनपसंद फसल को उगाऊं, मनपसंद फसल को उगाने के बाद उसे अपनी मनपसंद दाम पर बेचूं ताकि ज़्यादा मुझे प्रॉफिट हो। लेकिन एक बात बताओ, जब आप ना जो खाद्यान्न वाली चीज़ें हैं वो अगर महंगी होगी तो बाकी जनता पर भी क्या होगा, अलग इम्पैक्ट पड़ेगा। गवर्नमेंट ये चाहती है खाद्यान्न उसे सस्ता मिले और वो उसे बेचकर प्रॉफिट कमाए। व्यापारी ये चाहता है कि किसानों से खाद्यान्न मैं खरीदूं और फिर मैं उसे महंगे दामों पर बेचूं, यानी कि हर बंदा अपने अपने प्रॉफिट में लगा है। किसान अपना प्रॉफिट चाहता है, उद्योगपति अपना प्रॉफिट चाहता है, सरकार अपना प्रॉफिट चाह रही है। ऐसे में सोवियत संघ में 1917 में क्रांति होगी और सोवियत संघ की जो क्रांति हुई थी, आपने पढ़ा था कि इस क्रांति में ये बात थी कि किसानों ने और मजदूरों ने बहुत बड़ा योगदान दिया था। उसका रीज़न ये था कि सबसे ज़्यादा जो शोषण हुआ था वो किसानों का और मजदूरों का हुआ था। तो ऐसे में किसान ये सोच रहे थे कि 1917 के बाद जो नई राजनीति आएगी उसमें किसानों को ना एक तरीके से बहुत सारी सहायता मिलेगी और किसानों को आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। तो ऐसे में ना रूस की सरकार ये सोचेगी कि कृषि का सामूहिकरण कर दो। तो सामूहिकरण का मतलब ये है कि सारी की सारी ज़मीनें किसकी होगी, गवर्नमेंट की होंगी। अब देखो, सारी सारी ज़मीन गवर्नमेंट की होगी और सरकार जो है वो ज़मीन खरीदने और बेचने का सारी जिम्मेदारी सरकार की होगी। जो किसान है वो ना तो ज़मीन खरीद सकता है और ना बेच सकता है, बस उसे खेती करनी पड़ेगी। तो ऐसे में सारे किसानों को थोड़ी थोड़ी ज़मीन बांट दी गई। लेकिन इस थोड़ी थोड़ी ज़मीन बांटने की वजह से मुद्दा ये हुआ कि ज़मीनें छोटी रह गई और उत्पादन कम हो गया। तो ऐसे में सरकार पता क्या कहेगी, सरकार ये कहेगी इनसे कि ना पूरी की पूरी जो ज़मीन है वो एकजुट कर लो और सभी लोग मिलजुल कर खेती करो, लेकिन किसान इससे नाराज हो जाएगा और ऐसे में ना सोवियत संघ में गृह युद्ध हो जाएगा और बड़े पैमाने पर किसान क्या करेंगे, विरोध करेंगे। ये बात इस वाले पैराग्राफ में बताई गई है, जो कहानी मैंने अभी बताई है। अब देखो आपकी किताब क्या कह रही है। तो देखो, उत्पादन में तो वृद्धि हुई, सोवियत संघ में क्या हुआ, क्रांति के बाद कृषि क्षेत्र में वृद्धि हुई, लेकिन ना जनसंख्या भी तेज गति से बढ़ी। खेती की जगह सामाजिक और सामूहिक कृषि को बढ़ावा दिया गया। बड़े खेतों में उत्पादन ज़्यादा होगा, क्योंकि बड़े खेत अगर होंगे तो ज़्यादा बड़ी मशीनों का प्रयोग किया जा सकता है, फर्टिलाइजर्स का यूज़ किया जा सकता है। औद्योगिकरण के लिए कृषि से अधिशेष होगा, किसानों की आमदनी बढ़ेगी, ऐसी सारी चीज़ें पक्का थी। किसानों में जो असमानता होगी वो दूर होगी, गरीब किसान भी थोड़ा सा अमीर बन पाएगा। ऐसा कृषि के सामूहिकरण की बात हुई थी। देखो भाई, अगर छोटे छोटे खेत होंगे तो छोटे छोटे खेतों में ज़्यादा खेती नहीं हो सकती, क्योंकि टेक्नोलॉजी का यूज़ हो ही नहीं पाएगा। लेकिन अगर बड़े बड़े खेत होंगे तो वहाँ ज़्यादा टेक्नोलॉजी यूज़ हो सकती है। तो इसलिए सरकार ये कह रही है किसानों से कि आप लोग ना सारे खेत बड़े बड़े जोड़ लो और उसमें सभी लोग मिलजुल कर काम करवाओ। लेकिन किसान ये चाहता है कि उसकी ज़मीन पर उसका कंट्रोल हो, और इसी वजह से यहाँ पर क्या होंगे, मतभेद होंगे। तो लेनिन ने लिखा भी है कि सरकार को किसानों को इस बात के लिए राजी करने का प्रयास करना चाहिए कि वो अपनी निजी खेती छोड़ दें और सामूहिक खेती को बढ़ावा दें।
तो ऐसे में सोवियत संघ में एक नई आर्थिक नीति की शुरुआत हुई और नई आर्थिक नीति में यह बात की गई कि रूस में जितने भी ट्रैक्टर्स बने हैं, मशीनीकरण हुआ है, जो बीज आए हैं, भूमि सुधार हुआ है, इन सब के लिए सस्ते दामों पर कमेटियाँ कर्ज देंगी और ताकि किसानों को प्रेरित करेगी खेती के लिए, ताकि कृषि उत्पादन को बढ़ावा मिल सके। 1920 में चकबंदी शुरू होगी। चकबंदी का मतलब है कि जमीनों को जो छोटे छोटे खेत हैं उन्हें जोड़ जोड़ कर बड़ा किया जाएगा, इधर उधर बिखरे हुए खेतों को इकट्ठा किया जाएगा। सहकारी समितियाँ ये सोच रही हैं कि लोगों के अंदर ये भावना आएगी, लोग खुद सामूहिक खेती करेंगे, परिणामतः क्या होगा, उन्हें आसानी से हम ऋण देंगे, कर में छूट देंगे और उत्पादित वस्तुएँ देंगे और लोगों की आमदनी बढ़ाने की बात करेंगे। तो उन्होंने सोचा कि लोग मान जाएँगे, लेकिन जो सोवियत संघ के जो किसान थे उन्होंने इस बात को मानने से मना कर दिया। उसका रीज़न ये था कि किसानों के बीच में मतभेद बढ़ रहे थे, गरीब किसान और गरीब होते जा रहे थे, अमीर किसान और अमीर होते जा रहे थे। किसान ये सोच रहा था कि मैं ना व्यापारिक फसलों को उगाऊं, क्योंकि व्यापारिक फसलों को उगाने से किसानों को ज़्यादा प्रॉफिट होता है, क्योंकि एमएनसी जो होती हैं वो क्या करती हैं, इन फसलों को खरीद लेती हैं। लेकिन अगर सारे किसान व्यापारिक फसलों को उगाएँगे तो गेहूँ चावल कौन उगाएगा, और अगर गेहूँ चावल कोई नहीं उगाएगा तो खाद्यान्न की जो समस्या है वो देश में बढ़ जाएगी। सेम सोवियत संघ में यही हुआ। सोवियत संघ में नई आर्थिक नीति की जो कमजोरी रही वो यही हुई कि बड़े पैमाने पर जो है खेती तो हुई, छोटे छोटे टुकड़े थे खेतों के, तो उतनी खेती नहीं हो पाई जितनी खेती होनी चाहिए थी। एक टाइम पर खेत के दो हिस्सों पर खेती होती थी और एक हिस्से को खाली छोड़ दिया जाता था ताकि भूमि उपजाऊ रहे। तो और किसान ना औद्योगिक फसलों को ज़्यादा उगाता था, जिसकी वजह से खाद्यान्न फसलें क्या हो गई, कम हो गई। बड़े पैमाने पर आसपास के इलाकों में अकाल पड़ गया और सरकार की वसूली उतनी नहीं हो पाई जितनी वसूली होनी चाहिए थी। ऐसे में सरकार नगरों में रहने वाले लोगों के लिए और सेना के लिए खाद्यान्न वितरण नहीं कर पाई, क्योंकि जब तक सरकार किसानों से खुद फसल नहीं खरीदेगी तब तक वो और लोगों को फसलें देगी कैसे। और ये देखो साइकिल पूरा चलता रहता है। अगर सारे किसान गन्ने की खेती करने लग जाए, रबड़ की खेती करने लग जाए, कपास की खेती करने लग जाए, तो शहरों में रहने वाले लोगों के लिए, सैनिकों के लिए खाद्यान्न कहाँ से आएगा। सेम सोवियत संघ में भी यही समस्या रही। 1927-28 में इसी समस्या को वसूली का संकट कहते हैं। अगर ये सब पढ़ोगे तो आपको ऐसे ही मिलेगा जो मैं आपको स्टोरी बता रहा हूँ। फिर आगे चलकर जो ये स्टालिन बनेगा ना राजा, तो मतलब राष्ट्रपति, तो स्टालिन पता क्या कहेगा, आपके सामने दो विकल्प हैं। पहला विकल्प ये है कि आप अपने आप चीज़ों को हमें बेचो, और दूसरा विकल्प आपके सामने ये है कि हम आपसे ज़बरदस्ती चीज़ें छीन लें। तो किसान अपने आप तो राजी थे नहीं, ऐसे में इनसे ज़बरदस्ती ज़मीनें छीन ली गई और ज़मीन का सामूहिकरण किया गया। किसानों ने सामूहिकरण का विरोध किया तो उन्हें बड़े पैमाने पर मारा गया, पीटा गया। ऐसे में सेना और किसान का एक दूसरे से क्या हो गया, हस्तक्षेप हो गया। तो ऐसे में ये माना जाता है कि सामूहिकरण की वजह से कहीं ना कहीं सोवियत संघ में एक दूसरी क्रांति हुई जिसमें किसानों का और सेना का एक दूसरे से मतभेद बहुत ज़्यादा बढ़ गया। ऐसे में आगे चलकर सोवियत संघ ना आतंक और शुद्धिकरण की नीति चलाएगा, क्योंकि आपके पास दो ही तरीके होते हैं। एक तरीका ये होता है कि किस आप ना लोगों को अपने हिसाब से चला लो, दूसरा तरीका ये होता है कि बंदूक के दम पर शासन कर लो। सोवियत संघ शुद्धिकरण के नाम पर पता है क्या करेगा? सोवियत संघ शुद्धिकरण के नाम पर यह करेगा, जितने भी लोग साम्यवाद को फॉलो कर रहे हैं उन्हें छोड़ दो, बाकी सबको मार दो।
और ये नीति चलाएगा स्टालिन। उसने बड़े पैमाने पर जितने भी विरोधी स्वर थे उनकी जो आलोचनाएँ थी उनको दबा दिया, जितने भी विरोधी राजनीतिक पार्टियाँ थी उन सबको खत्म कर दिया, जितने भी विरोधी नेता थे उन सबको मार दिया या फिर उन्हें मृत्युदंड की सजा सुना दी। तो स्टालिन ने एक दलीय शासन की शुरुआत करी, बाकी सारे दलों को खत्म कर दिया। उसने अपने अलावा सभी नेताओं को मरवा दिया, उसने जितने भी विरोधी थे उन्हें मरवा दिया। यह माना जाता है कि लाखों लोगों को गिरफ्तार किया गया और लाखों ही लोगों को मारा गया शुद्धिकरण के नाम पर। अगस्त 1936 की बात किया जाए तो यहाँ पर चार मुकदमे लिखे हैं। अगस्त 1936 में 16 लोगों पर मुकदमे चलाए गए और उन्हें विरोधी साजिशें रचने के जुर्म में मार दिया गया। इसी प्रकार से जनवरी उन्नीस सैंतीस में सत्रह लोगों पर मुकदमे चलाए गए और उन्हें भी मृत्युदंड दिया गया। जो सोवियत संघ की रेड आर्मी थी उन्हें प्रभावी बनाया गया और जितने भी लोग उनकी आलोचना करते थे उन सबको मरवा दिया गया। इतना ही नहीं, 1938 में ऐसे 21 लोग थे जिन पर मुकदमा चलाया गया और इन्हें भी क्या दे दी गई, मौत की सजा दे दी गई। शुद्धिकरण के नाम पर बड़े पैमाने पर लोगों को मृत्युदंड दिया गया। जैसे कि यहाँ पर कुछ डाटा लिखे हैं। ये माना जाता है कि उस समय जनसंख्या के 5% लोगों को जेल में डाल दिया गया, लोगों को बंदी बनाया गया, 10% लोगों की हत्या कर दी गई। ये माना जाता है कि 1938 तक, देखो मैंने ये सब आंकड़े हाईलाइट कर रखे हैं, 1938 तक लगभग हर घर से एक व्यक्ति जेल में बंद था और जितने भी लोग शिक्षित थे वो सबसे ज़्यादा जेल में बंद थे या फिर उन्हें मार दिया गया था, क्योंकि जो शिक्षित होता है वो अपने अधिकार जानता है, जो अधिकारों की बात करेगा सरकार उसे उड़ा देती है। लोगों को सिर्फ इसलिए दंड दिया गया क्योंकि जिन पर शक था कि वो सोवियत समाज को नुकसान पहुंचा सकते हैं, जो भी सरकार की भूमिका को ठेस पहुंचा सकता है उन सबको दंडित किया गया। सामाजिक जो वर्गीकरण की नीति थी, सामाजिक उत्पत्ति, राष्ट्रीयता, इसके आधार पर लोगों के अंदर एक अलग तरीके की भूमिका थोप दी गई। यह माना जाता है चालीस लाख चालीस लाख लोगों को हिरासत में लिया गया और बीस परसेंट लोगों को मृत्युदंड दे दिया गया। तो इससे पता चलता है कि आतंक के दम पर, शुद्धिकरण के दम पर सोवियत संघ ने एक नई प्रकार की नीति शुरू करी। तो अगर कृषि के बारे में आएगा तो पहले कृषि समाज की समस्या बताओगे, उसकी कमियां बताओगे आप, और आफ्टर that उसमें किस प्रकार के सुधारों की जरूरत थी वो बताओगे, और उन सुधारों को कैसे लागू किया गया सेना के दम पर, फिर आप वो बताओगे। तो अब इस चैप्टर को आप पढ़ोगे तो इस चैप्टर आपको समझने में आसान होगा। अब देखो, अगर आप ये कहो कि लाइन टू लाइन पढ़ को आपको समझाया जाए तो देखो लाइन टू लाइन पढ़ने का समय नहीं है। अगर लाइन टू लाइन पढ़ने पर अगर हम आ गए तो डेढ़ से दो घंटे के लेक्चर होंगे, तो 20 से 25 मिनट में लेक्चरों को सिर्फ समराइज किया जा सकता है। तो चीज़ जो मैंने आपको समझाई है पूरी की पूरी यही चीज़ है, चाहे आप चैप्टर पढ़ के देख लो। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया करो अपनी, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। चैप्टर यहीं पे फिनिश होता है, आगे चैप्टर का एक सारांश दिया है। तो इस चैप्टर से कोई भी प्रश्न बनेगा तो उस प्रश्न का उत्तर देने में आप सक्षम है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।